हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से। और आज हम बात करेंगे modern periodic table के बारे में, आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में। हमें पता है इससे पहले हमने मेंडलीफ का periodic table के बारे में स्टडी कर रखा है और हमने ये पाया कि उस periodic table में बहुत सी कमियां रह गई हैं। कमियां क्या क्या थी? एक तो हाइड्रोजन की स्थिति, हाइड्रोजन की स्थिति एक निश्चित स्थिति नहीं थी, उसकी पोजीशन जो थी अल्कली और हैलोजन से मिलती थी दोनों से, तो एक वो हो गई। दूसरा आइसोटोप, जो समस्थानिक होते हैं, आइसोटोप होते हैं, उनकी पोजीशन को भी मेंडलीफ जो था नहीं करेक्टली डिफाइन कर पाया, कहाँ रखने हैं, कैसे रखने हैं। और उसके बाद तीसरी जो चीज़ थी वो थी कि जो नए एलिमेंट होंगे वो कहाँ पर आएंगे। मीन्स जो रेगुलर रेगुलरिटी थी होती है, रेगुलरिटी होती है जो एटॉमिक मास में, परमाणु द्रव्यमान में जो नियमितता नहीं थी, एक तत्व से दूसरे तत्व को जाने में कोई नियमित अंतराल नहीं था जिससे ये पता लग सके कि दो तत्वों के बीच में अगर कोई गैप है तो कितने तत्व आएंगे। तो इसलिए जो मेंडलीफ का periodic table था वो अस्वीकार कर दिया गया था। और वैज्ञानिक जो था वो कोशिश कर रहे थे कि एक ऐसा कोई तरीका अपनाया जाए जिससे सभी तत्वों को एक प्रॉपरली जो है एक टेबल में, आवर्त सारणी में एडजस्ट किया जा सके। लेकिन वैज्ञानिकों को समझ नहीं आ रही थी कैसे किया जाए ये। तो उसमें उसमें क्या हुआ, अंग्रेज़ एक वैज्ञानिक थे Henry Moseley, ये एक अंग्रेज़ थे और इनका पूरा नाम था Henry Gwyn Jeffrey Moseley. Henry Gwyn Jeffrey Moseley, ये इनका पूरा नाम था। अंग्रेज़ थे ये और इनका जो जन्म था वो 23 नवंबर अठारह सौ सतासी को, 23 नवंबर अठारह सौ सतासी को इंग्लैंड में हुआ था। तो ये जो वैज्ञानिक थे इन्होंने ये नया periodic table दिया था। अगर हम इनकी बात करें तो ये जो थे, जन्म इनका अठारह सौ सतासी में हुआ था और ये मर गए थे 1915 में, 1915 में एक युद्ध के दौरान इन्हें गोली लगी थी और ये मर गए थे, क्योंकि इनको एक टेलीकम्युनिकेशन ऑफिसर का वर्क असाइन किया गया था। एक युद्ध हुआ था गैलीपोली युद्ध। गैलीपोली युद्ध जो था उसमें एक टेलीकम्युनिकेशन दूरसंचार अधिकारी का ये पोस्ट के ऊपर थे, वहाँ पर इनको दुश्मन सैनिक की गोली लगी और ये मर गए। लेकिन उससे उस पहले ये बहुत अच्छा काम कर गए, बहुत ही एक महान कार्य कर गए।
और वो किया उन्होंने periodic table को दोबारा डिफाइन करना। तो कैसे हुआ ये सब? उन्होंने क्या किया, उन्होंने पाया जो periodic table मेंडलीफ ने बना रखा था वो उसमें उन्होंने पाया कि उसमें तत्वों को रखा गया था एटॉमिक मास के हिसाब से, परमाणु द्रव्यमान के हिसाब से, उनके परमाणु द्रव्यमान के हिसाब बढ़ते क्रम में रखा गया था। लेकिन उन्होंने पाया कि अगर हम इन्हीं तत्वों को परमाणु द्रव्यमान के हिसाब से ना लगाकर परमाणु संख्या, ठीक सुन रहे हैं आप, परमाणु संख्या एटॉमिक नंबर के हिसाब से अगर अरेंज करेंगे उनके, तो जो तत्व है वो बिल्कुल सही तरीके से इसमें टेबल में एडजस्ट होंगे और एक निश्चित अंतराल के बाद, बिल्कुल सही निश्चित अंतराल के बाद, मतलब एक पीरियोडिसिटी आ गई उसमें, पीरियोडिसिटी मतलब एक आवर्ती स्थिति आ गई। एक निश्चित अंतराल के बाद तत्व अपने आप को के गुणों को दोहराते थे। जैसा कि मेंडलीफ ने कहा था कि अगर हम तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान एटॉमिक मास के आरोही क्रम में, बढ़ते हुए क्रम में रखेंगे तो तत्व जो था उन उनके गुण, तत्वों के गुण उन आपस में निश्चित अंतराल के बाद आपस में दोहराते थे, मिलते थे आपस में गुण। लेकिन मोजले ने कहा अगर तत्वों को हम उनके एटॉमिक नंबर परमाणु संख्या के हिसाब से आरोही क्रम में रखें तो एक निश्चित समय के बाद तत्व अपने गुणों को दोहराते हैं, आवर्त करते हैं। तो इसलिए इस तरीके से Henry Moseley ने तत्वों को एक टेबल के फॉर्म में रखा और पाया कि तत्व बिल्कुल सही तरीके से एडजस्ट हो गए हैं उस टेबल में। उस टेबल को कहा गया modern periodic table, आधुनिक आवर्त सारणी। अब इस सारणी में जो कमियां थी मेंडलीफ की वो सारी की सारी दूर हो गई। कैसे दूर हुई वो आइए बात करते हैं। ये है आधुनिक आवर्त सारणी या modern periodic table. अब इसमें सबसे पहली जो कमी थी जो मेंडलीफ की थी वो थी हाइड्रोजन की कमी, जो इस periodic table में दूर हो गई। इस periodic table में, आधुनिक periodic table में जो हाइड्रोजन था इसको एक प्रॉपर पोजीशन दी गई, उसकी निश्चित जगह दी गई उसको। तो एक तो वो होगी। दूसरी जो सबसे बड़ी ड्रॉबैक थी मेंडलीफ के periodic table की वो थी आइसोटोप की पोजीशन। आइसोटोप मीन्स समस्थानिक। समस्थानिक क्या होते हैं? समस्थानिक मीन्स ऐसे तत्व के ऐसे विभिन्न रूप जिनकी क्या हो, जिनकी परमाणु संख्या एटॉमिक नंबर, जिनका परमाणु संख्या समान हो, जिनकी परमाणु संख्या समान हो, यहाँ हम लिखते हैं एटो, ऐसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या क्या हो, समान हो, लेकिन उनकी परमाणु द्रव्यमान अलग अलग हो। तत्व एक ही है, एक ही तत्व के अलग अलग रूप होते हैं और उनकी परमाणु संख्या एक होती है, लेकिन परमाणु द्रव्यमान अलग अलग होता है। तो जब मेंडलीफ के periodic table में तत्व रखे जाते तो तत्व मेंडलीफ के periodic table में कैसे रखे गए थे, एटॉमिक मास के आधार के ऊपर। मतलब एटॉमिक मास हो गया, जैसे यहाँ पर एक तत्व रख दिया, तो अगर मास के आधार पर रखने हैं तो आइसोटोप के अगर एक ही तत्व के तीन रूप हैं तो उनके अलग अलग, इस पहले तत्व ए तत्व हो गया, बी हो गया, टी हो गया, सी हो गया, तो इनके तीनों के द्रव्यमान क्या हैं, अलग अलग हैं, तीनों के परमाणु द्रव्यमान क्या है, अलग अलग हैं। तो इनको एक ही स्थान के ऊपर एडजस्ट करना मुश्किल था। लेकिन आधुनिक आवर्त सारणी में क्या हुआ, आधुनिक आवर्त सारणी में हमने तत्वों को किस रूप में रखा, उनके एटॉमिक नंबर के हिसाब से। तो नंबर के हिसाब से जब हमने रखा तो तत्व जो आइसोटोप होते हैं, जो समस्थानिक होते हैं, उनका परमाणु संख्या क्या होती है, एटॉमिक नंबर क्या होता है, बराबर रहता है, तो वो सारे के सारे एक ही जगह पर एडजस्ट हो गए। तो आइसोटोप की पोजीशन भी क्या होगी, क्लियर होगी कि एक ही जगह पर वो आ गए सारे के सारे। उसके बाद एक और चीज़ जो थी वो थी रेगुलरिटी। जैसे हम एक तत्व से दूसरे तत्व की ओर जाते हैं तो मेंडलीफ का जो periodic table था उस तत्व उसमें क्या था, जैसे एक तत्व से दूसरे तत्व की ओर मूव कर रहे हैं हम, तो मेंडलीफ के periodic table में रेगुलरिटी नहीं थी। जैसे ये पता नहीं लग सकता कि हम इस तत्व से दूसरे तत्व की ओर जा रहे हैं, तो इनके बीच में अगर खाली जगह है, कि मान लीजिए स्कैंडियम है, स्कैंडियम का परमाणु द्रव्यमान है 45 और टाइटेनियम का परमाणु द्रव्यमान 47, तो यहाँ पर दो का अंतराल है। अगर वेनेडियम है, वेनेडियम का है 50.9, यहाँ पर मीन्स तीन का अंतराल है परमाणु द्रव्यमान में। तो ये पॉसिबिलिटी हमें पता नहीं लग रही थी कि इनके बीच में कितने तत्व आ सकते हैं, आ सकता है कि नहीं आ सकता है कोई। लेकिन जब जब हमने तत्वों को परमाणु संख्या के हिसाब से अरेंज किया, परमाणु संख्या के हिसाब से जब अरेंज किया, तो अगर हाइड्रोजन जैसे यहाँ पर है, स्कैंडियम में 21 इलेक्ट्रॉन है, 21 प्रोटॉन है, परमाणु संख्या मतलब प्रोटॉनों की संख्या, तो प्रोटॉन है हमारे पास 21, तो नाभिक में 21 ही रहेंगे, अगले में 22 हैं, तो मीन्स क्लियर है कि इसके यहाँ बीच में कुछ नहीं आएगा। अगर कहीं बीच में दो तत्वों के बीच में दो का अंतर है तो उसका सीधा सीधी सी बात होगी कि उनके बीच में कितने तत्व आएंगे, दो तत्व और आएंगे। तो इस तरीके से एक रेगुलरिटी थी परमाणु संख्या के, परमाणु संख्या में, जिससे ये आसानी होगी कि कितने तत्व और बीच में आ सकते हैं। अब उसके बाद हम बात करें जो मेंडली, जो modern periodic table है, इसमें है क्या। इसमें आप टेबल देखेंगे, टेबल में कुछ स्तंभ नीचे की ओर हैं, कुछ लाइंस नीचे की ओर बनी हैं और कुछ जो है ऊपर की ओर बनी है। जैसे कुछ लाइन है जो नीचे की ओर बनी है, ये नीचे की ओर लाइंस जो बनी है ये वाली लॉन्गिट्यूडनल है, लॉन्गिट्यूडनल मीन्स नीचे की ओर लंब है, और इन लाइंस को हम क्या बोलते हैं, समूह। इनको हम कहते हैं समूह या इंग्लिश में कहते हैं इनको ग्रुप। तो ग्रुप हैं इसमें टोटल मिला के 18। आप इसको काउंट कर सकते हैं, यहाँ पर ऊपर नंबर भी लिखे हैं one two three four seven twelve seventeen और लास्ट में 18 हीलियम वाला। तो टोटल मिला के जो ग्रुप्स हैं वो कितने हैं, 18 ग्रुप्स हैं। और नीचे दूसरी ओर दूसरी ओर यहाँ से अगर आप हॉरिजॉन्टल मूव करेंगे तो ये जो है क्षैतिज स्तंभ होते हैं, क्षैतिज रेखाएं जो है हॉरिजॉन्टल रेखाएं, इनको हम बोलते हैं पीरियड या आवर्त, इनको हम पीरियड या आवर्त कहते हैं। और ये कुल मिला के कितने हैं, अगर आप इनको देखेंगे तो कितने होंगे ये, ये one two three four five six seven, seven period हैं। और बाद में लेंथेनाइड एक्टिनाइड सीरीज जो है ये है, लेकिन ये बीच में इंक्लूड होती है तो सेवन पीरियड इंक्लूड होंगे। तो कुल मिला के ये होगी ग्रुप्स और पीरियड्स की बात। अगर एक बात और होगी कि सेम जो ग्रुप होगा, जैसे ये ग्रुप है तो इसकी संयोजकता जो होगी वो क्या होगी, एक जैसी होगी। वैलेंसी, वी ए एल, वैलेंसी जो होगी या संयोजकता जो हम पिछली क्लासेस में पढ़ रख पढ़ रखा हमने, तो वो क्या होगी, एक ही होगी। एक ग्रुप में संयोजकता एक होगी और एक ग्रुप में से हम दूसरे ग्रुप की ओर जब मूव करेंगे, एक ग्रुप से मतलब इस ग्रुप से जब हम अगले ग्रुप की ओर जाएंगे, उसके अगले की ओर जाएंगे, तो संयोजकता क्या होगी, बदलेगी, चेंज होगी। लेकिन एक ग्रुप में क्या रहेगी, वो सेम ही रहेगी। तो इसके ट्रेंड्स जो होंगे वो हम जो है अगले वीडियो में discuss करेंगे, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है। तो आज के लिए सिर्फ इतना सा हम स्टडी करेंगे कि जो modern periodic table था वो हेनरी ग्वेन जेफरी मोजले ने दिया था, अंग्रेज़ वैज्ञानिक थे और 1913 में उन्होंने ये दिया था। तो Henry Moseley ने जो ये कहा था कि जो प्रॉपर्टी है एलिमेंट्स की, जो एलिमेंट्स के गुण हैं वो क्या हैं, वो पीरियोडिक फंक्शन है एटॉमिक नंबर के, एटॉमिक नंबर के ऊपर डिपेंड करते हैं, ना कि एटॉमिक मास के ऊपर, ये एटॉमिक नंबर के ऊपर डिपेंड करेंगी। तो ये कहा था मोजले ने कि जो प्रॉपर्टीज़ हैं पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ ऑफ एलिमेंट्स, जो एलिमेंट हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं वो एटॉमिक नंबर परमाणु संख्या का के ऊपर बेस्ड करती हैं, ना कि एटॉमिक मास के ऊपर, जैसा कि मेंडलीफ ने कहा था। ये बात कही थी मोजले ने और इसी के आधार पर नया periodic table बना है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे इसके ट्रेंड्स की और साथ में हम एक ट्रिक लेकर आएंगे जिसमें हम बहुत ही आसानी से modern periodic table के एलिमेंट्स को याद कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।